वैसे तो बॉलीवुड में बहुत ही कम हॉरर कॉमेडी मूवी बनी है, लेकिन एक मूवी है जो सबसे बेस्ट है, वो है Bhool bhulaiyaa. ये मूवी 2007 में आई थी, directed by Priyadarshan sir, starring Akshay Kumar, Vidya Balan, Ameesha Patel, Shiney Ahuja, Paresh Rawal, Manoj Joshi, Rajpal Yadav, Asrani आदि आदि। तो ये कहानी है एक ब्राह्मण परिवार की, जिसका मुखिया बद्रीनाथ उर्फ बद्री है। इस परिवार के पूर्वज राजा महाराजा थे। अभी के समय में उनके राजमहल में कोई नहीं रहता, क्योंकि सभी का मानना ये था कि उस महल की तीसरी मंजिल में मंजुलिका की आत्मा को कैद करके रखा गया है। मंजुलिका राजा के दरबार में नर्तकी थी और राजा उस मंजुलिका पर मोहित हो गया था। मंजुलिका को किसी और से प्रेम था और जिस रात मंजुलिका अपने प्रेमी के साथ भागने वाली थी, राजा ने मंजुलिका के प्रेमी को उसी रात मार दिया। उसके बाद मंजुलिका ने भी सुसाइड कर लिया और मरने से पहले उसने कसम खाई कि वह इस वंश के किसी भी राजा को नहीं छोड़ेगी। उसके बाद उस राजा की भी रहस्यमय तरीके से मौत हो गई और अपशगुन होने लगे। फिर एक बहुत ही बड़े तांत्रिक को बुलवा कर उस मंजुलिका की आत्मा को तीसरी मंजिल में कैद किया गया। अब प्रेजेंट की बात करते हैं। अब बद्री का भतीजा सिद्धार्थ अमेरिका से अपने गांव लौटता है। गांव लौटने पर वह अपनी फैमिली को अपनी पत्नी से मिलवाता है और बताता है कि हमने दस दिन पहले अमेरिका में शादी कर ली है। इस बात से बद्री की गोद ली हुई बेटी राधा का दिल टूट जाता है, क्योंकि वो सिद्धार्थ से प्यार करती थी और सबको यही लगता था कि सिद्धार्थ राधा से ही शादी करेगा। खैर, अब राधा ने सिचुएशन को एक्सेप्ट कर लिया था। उसके बाद सिद्धार्थ का राज्याभिषेक होता है। राज्याभिषेक के बाद सिद्धार्थ एंड अवनी अब राजमहल में शिफ्ट हो जाते हैं, लेकिन उनके फैमिली वाले दूसरी जगह पे रहते हैं। एक दिन अवनी उस तीसरी मंजिल का दरवाज़ा खोल देती है जहां मंजुलिका कैद थी और उस जगह को एक्सप्लोर करती है। जैसे ही यह बात बद्री को पता चलता है, वह सिद्धार्थ से कहता है कि तुम लोग को अब इस महल में नहीं रुकना चाहिए। जब तक तांत्रिक यहाँ आकर उस तीसरी मंजिल के दरवाजे पर भैरव कवच चढ़ाकर उस मंजुलिका की आत्मा को कैद न कर दे, तुम लोगों को यहाँ खतरा है। इसलिए वे सिद्धार्थ से कहते हैं कि तुम हमारे साथ चलो, लेकिन सिद्धार्थ इससे इनकार कर देता है। फिर बद्री और उनका पूरा परिवार भी राजमहल में रहने के लिए आता है ताकि सिद्धार्थ और अवनी को कोई प्रॉब्लम ना हो। फिर उसके बाद से राजमहल में असाधारण घटना होने लगती है। सिद्धार्थ को लगता है कि इन सब के पीछे राधा का हाथ है और उसका इलाज की ज़रूरत है। फिर वह अपने दोस्त आदित्य को बुलाता है, जो कि एक मनोवैज्ञानिक है। यह कैरेक्टर प्ले किया है Akshay kumar जी ने। फिर Akshay kumar का कैरेक्टर आदित्य उस राजमहल को एक्सप्लोर करता है। रात में उसे तीसरी मंजिल में पायल की आवाज़ और किसी के नाचने गाने की आवाज़ सुनाई देती है। कहानी में आगे हमें पता चलता है कि इन सब के पीछे कोई और नहीं बल्कि सिद्धार्थ की वाइफ अवनी का हाथ है। अवनी ही थी जो रात में मंजुलिका बनकर नाचती गाती थी।
और तो और उसने कुछ लोगों पर हमला भी किया था। दरअसल अवनी को डिसोसिएटिव आइडेंटिटी डिसऑर्डर था। इसमें आदमी में एक और पर्सनैलिटी आ जाती है, उसे ऐसा लगता है कि वो कोई और है। और अवनी भी खुद को भूल जाती थी और मंजुलिका बन जाती थी। अवनी बचपन से ही दादी से परियों की, भूत प्रेत की, पंचतंत्र की कहानी सुनकर बड़ी हुई थी और जब वहाँ उस महल में गई, उसने मंजुलिका की कहानी सुनी तो मंजुलिका की कहानी के साथ उसने खुद को कनेक्ट कर लिया। मूवी में आगे आदित्य अवनी का इलाज करता है। इसके लिए वह एक तांत्रिक के साथ एक तांत्रिक माहौल क्रिएट करता है और मंजुलिका के सामने सिद्धार्थ का पुतला लाया जाता है और मंजुलिका उसे क्रूर राजा समझकर उसे तलवार से काट देती है। मंजुलिका को लगा कि अब उसका बदला पूरा हुआ। इस तरीके से अवनी की नज़र में मंजुलिका का बदला पूरा हो जाता है और वो पूरी तरीके से ठीक हो जाती है। तो ये थी इस मूवी की ऊपर ऊपर से कहानी। तो बात करते हैं इस मूवी के प्लस पॉइंट की। फर्स्ट है डायरेक्शन। इस मूवी का डायरेक्शन बहुत ही बढ़िया था। डायरेक्टर का विज़न बहुत ही क्लियर था कि उसे क्या चीज़ दिखानी है, कैसे दिखानी है और इन सब चीज़ों को डायरेक्टर ने बहुत ही अच्छी तरीके से मैनेज किया है। इस मूवी का दूसरा प्लस पॉइंट है सभी एक्टर्स की एक्टिंग। सभी लोगों ने बहुत ही बढ़िया काम किया है। विद्या बालन जी ने मंजुलिका का कैरेक्टर बहुत ही बढ़िया तरीके से प्ले किया है, बहुत ही बढ़िया। और कहीं कहीं पे मंजुलिका को देखकर हमें डर भी लगता है। और फिर आते हैं Akshay kumar जी, जिन्होंने बहुत ही बढ़िया एक्टिंग की है और उन्होंने बहुत ही अच्छी कॉमेडी भी की है। उनकी कॉमिक टाइमिंग बहुत ही बढ़िया थी। राजपाल यादव ने भी इस मूवी में अपनी अलग ही छाप छोड़ दी है। तीसरा प्लस पॉइंट है horror movie को जहाँ जहाँ हॉरर टच दिया गया है, मैं उस सीन के लिए इतना ही कहूँगा कि वो परफेक्ट था, जस्ट परफेक्ट, शानदार। इस मूवी में हॉरर और कॉमेडी दोनों को ही परफेक्टली बैलेंस किया गया है। इस मूवी के गाने भी अच्छे थे। मंजुलिका के कैरेक्टर में वो सॉन्ग बहुत ही अच्छे तरीके से सूट कर रहा था। और फिर अल्लाह हाफिज़ वाला सॉन्ग भी मुझे बहुत पसंद आया। तो उस सॉन्ग को बहुत ही बढ़िया तरीके से फिल्माया गया है। इस फिल्म की सिनेमेटोग्राफी भी बहुत कमाल की थी। यह मूवी हॉरर भी है और कॉमेडी भी है, जिसके लिए कैमरा एंगल्स का बहुत ही अच्छे तरीके से ध्यान रखा गया है। तो Bhool bhulaiyaa काफ़ी अच्छी हॉरर कॉमेडी मूवी थी, जो मुझे तो काफ़ी पसंद आई। तो इस वीडियो को यहीं पे समाप्त करते हैं। वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिएगा। मिलते हैं जल्द ही नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।